Hey guys what's up. So आज हम लोग बात करने की कोशिश करेंगे mesothelioma एंड प्लूरल ट्यूमर्स की, जो कि lung tumors में आते हैं। तो ये आपने अगर सुना होगा कि जो mesothelioma है, अगर आपने एमसीक्यू सॉल्व किए होंगे पैथोलॉजी में lung tumors के ऊपर, तो आपने mesothelioma को एस्बेस्टोसिस के साथ बहुत ही ज़्यादा एसोसिएट किया होगा, ठीक ना, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ऑप्शंस में उसमें आते हैं mesothelioma में, और बहुत ही फेवरेट सवाल है एग्जामिनर का। तो इसकी बात हम लोग करेंगे कि इसमें क्या होता है, कैसे होता है, पूरी पैथोजेनेसिस मैकेनिज्म, ठीक है ना। तो इसकी आगे सब बात करेंगे। तो पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं mesothelioma से कि mesothelioma कहाँ एसोसिएट करते हैं, ठीक है ना। एसोसिएट करते हैं एस्बेस्टोस के साथ। एस्बेस्टोस में आप देखिए दो चीज़ें होती हैं, ठीक है ना। दो चीज़ें मैं अभी बता दे रहा हूँ आपको क्या क्या होती है। एस्बेस्टोस में जो मोस्ट कॉमन कैंसर होता है वो भी लंग एडिनोकार्सिनोमा होता है, ठीक है ना। एस्बेस्टोस में अभी दो स्ट्रक्चर आते हैं, एक सर्पिंजियस स्ट्रक्चर आता है, एक एम्फीबोल। एम्फीबोल जो होता है सीधा होता है। एम्फीबोल में क्या होता है कि जब सीधा होगा तो वो मोर डेंजरस होता है, ठीक है ना। और एस्बेस्टोसिस में कहाँ ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होती है, right side of the lung में, क्योंकि वो right side of the lung आपने अगर अपनी एनाटॉमी के नॉलेज से लिंक किया होगा तो वो मोर वर्टिकल इन लाइन होता है, ठीक है ना। तो वहाँ पे क्या होता है कि एम्फीबोल पार्टिकल जो कि सीधे होते हैं सीधे चले जाते हैं, इसलिए वो ज़्यादा लंग डैमेज करते हैं, ठीक। तो ये हो गया एस्बेस्टोस का और mesothelioma का थोड़ा सा कनेक्शन, और ये मोस्ट स्पेसिफिक ट्यूमर है एस्बेस्टोस का mesothelioma, ठीक है ना। और mesothelioma में दो, दो समोमा बॉडीज, अगर आपने पढ़ा होगा समोमा बॉडीज, तो आपको दो जगह आपको सुनने में आएगा पूरी पैथोलॉजी में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट जगह है, एक mesothelioma और दूसरा मेनिंजियोमा, जो कि सीएनएस में आप लोग पढ़ोगे, सीएनएस पैथोलॉजी में, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से। तो प्लूरल ट्यूमर्स को हम लोग दो तरीके से डिवाइड करते हैं। प्लूरल मतलब प्यूरा मतलब समझते ही हो, कवरिंग ऑफ लंग। इस लाइन के बारे में मैं आगे बात करूंगा, ठीक है ना, इसको इग्नोर करो अभी थोड़ी देर के लिए। तो प्लूरल ट्यूमर जो होते हैं उनको जैसे हम लोग दो भागों में डिवाइड करते हैं, एक तो प्राइमरी हो गया, एक सेकेंडरी हो गया, ठीक। और सेकेंडरी में क्या होता है, मेटास्टेसिस होता है, और सेकेंडरी जो कि ज़्यादा फ्रीक्वेंट होता है, ज़्यादा फ्रीक्वेंट, इसलिए ये साइन लगा दिया मैंने, ठीक है ना। तो ये क्या होता है, प्राइमरी जो होता है सॉलिटरी फाइब्रस ट्यूमर होता है। प्राइमरी को दो भागों में बांटेंगे हम लोग, एक सॉलिटरी फाइब्रस ट्यूमर जिसकी मैं आगे बात करूंगा, और मैलिग्नेंट mesothelioma में, ठीक है ना, मैलिग्नेंट mesothelioma में, ठीक है, जिसकी जो मेन हमारा मेन टॉपिक है। सेकेंडरी अब ट्यूमर्स की मैं बात करूँ तो मोस्ट कॉमन कॉज क्या होता है, मेटास्टेसिस के लंग कैंसर में होता है, ठीक है ना। लंग कैंसर में अगर आपसे कोई पूछे कि लंग कैंसर का मोस्ट कॉमन कॉज क्या होगा, तो आप हमेशा मेटास्टेसिस आंसर में दोगे, क्योंकि ज़्यादातर जो लंग कैंसर होते हैं वो मेनली मेटास्टेसिस से आते हैं, ठीक है ना। स्टमक से मेटास्टेसिस हो गया या ओवरीज मेटास्टेसिस या कहीं से भी मेटास्टेसिस होकर लंग में आ जाते हैं, ठीक है ना। तो सेकंड मोस्ट कॉमन कॉज जो होता है वो होता है ब्रेस्ट कैंसर, ठीक है ना, सेकेंडरी मेटास्टेसिस के केसेस में अगर प्लूरल ट्यूमर के हम लोग की बात करें, ठीक है, ब्रेस्ट से भी आ सकता है, लंग से आ सकता है, ठीक है ना, क्योंकि प्लूरल में है और इप्सीलैटरल इन्वॉल्वमेंट और प्लूरा प्रेजेंट, इप्सीलैटरल इन्वॉल्वमेंट होता है, ठीक है ना। तो हम लोग बात करते हैं सबसे पहले अपनी सबसे स्टार्टिंग के टॉपिक की, सॉलिटरी फाइब्रस ट्यूमर क्या होता है। सॉलिटरी मतलब एक अकेला, फाइब्रस मतलब फाइबर्स हो गए और ट्यूमर, ठीक है ना। वर्ड स्टोर के याद करोगे तो जल्दी याद होगा, ठीक है ना। तो इसीलिए मैं बताता हूँ, सॉलिटरी मतलब अगर एक हो गया तो ठीक है ना, तो मैलिग्नेंट मतलब कि वो ज़्यादा ही नंबर नहीं है, तो अगर वो एक ही होता है तो बिनाइन हो सकता है ना यार, क्योंकि एक ही चीज़ है, ज़्यादा फैली तो नहीं है, वो मल्टीपल इन नंबर नहीं होता है, ठीक है ना। तो वो अर्लियर इसको इसलिए कहते थे बिनाइन mesothelioma, इसी चीज़ को बिनाइन mesothelioma, इसीलिए मैं ये टॉपिक एक साथ में ले रहा हूँ। सॉलिटरी फाइब्रस ट्यूमर को पढ़ाने का मेरा एक टॉपिक कारण था, क्योंकि बिनाइन mesothelioma इसको कहते हैं। mesothelioma एक पार्ट था, तो अभी इसको सॉलिटरी फाइब्रस ट्यूमर, ट्यूमर कहते हैं, इसको भी आप एमसीक्यू में आएगा आपके, ठीक है ना। तो एस्बो यहाँ पे क्या होता है, लेकिन बिनाइन mesothelioma या सॉलिटरी फाइब्रस ट्यूमर में जो एस्बेस्टोस का एक्सपोजर होता है ये रिस्क फैक्टर नहीं होता है, ठीक है ना। ये बहुत ही कॉन्ट्राडिक्टरी बात है। तो आपसे अगर पूछा जाए कि कौन से mesothelioma में asbestosis is not a risk factor, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि आपने पढ़ा है कि हाँ कि हमारे जो एस्बेस्टोसिस का मोस्ट स्पेसिफिक जो होता है, मोस्ट स्पेसिफिक कैंसर जो करता है वो mesothelioma है, लेकिन आपको ये नहीं पता था कि सॉलिटरी फाइब्रस ट्यूमर भी एक होता है जिसको हम लोग बिनाइन mesothelioma कहते हैं, ठीक है ना। तो वहाँ पे ऑप्शन दिया होगा बिनाइन mesothelioma, आपको वही फट से मार करके आगे बढ़ना है, ठीक है ना, कौन सा रिस्क फैक्टर नहीं है। तो इसमें क्या होता है कि सॉलिटरी फाइब्रस ट्यूमर में एक क्रोमोसोम होता है कि जिसका नाम है क्रोमोसोम ट्वेल्व इन्वर्जन होता है, और इसको तो याद करना है, NAB two STAT six fusion gene होती है, ठीक है ना। यहाँ पे सॉलिटरी फाइब्रस ट्यूमर में इसको याद करना है, ठीक है ना। इसको इसका दे, देखो याद करने वाली चीज़ तो याद करनी है, समझना आने वाली चीज़ मैं समझा दूंगा, ठीक। अब इसका ग्रॉस में क्या होगा, देखो यहाँ पे फाइब्रस लिखा है तो डेंस फाइब्रस ट्यूमर होगा यार, कोई इसमें सो, सोचने वाली बात नहीं। ग्रॉस में क्या देखोगे, फाइब्रस देखोगे। NAB two STAT six fusion gene मैं बाद में पूछूंगा, एक बार और पूछूंगा, याद हो जाएगा, ठीक है। माइक्रोस्कोपिकली यहाँ पे क्या देखो, स्पिंडल सेल्स देखोगे जो कि फाइब्रोब्लास्ट को रिजेंबल करते हैं, वहां पे स्पिंडल सेल्स देखोगे माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन में, ठीक है ना। mesothelioma में कुछ और देखोगे, मैं बताऊंगा क्या क्या देखोगे, ठीक। अब देखो, अब एक होता है मार्कर, इसके कुछ कुछ मार्कर होते हैं, ठीक है ना। एसएफटी क्या होता है, सॉलिटरी फाइब्रस ट्यूमर, और ये क्या है, एमएम, ये मैलिग्नेंट mesothelioma है, ठीक है ना। C D thirty four positive कहाँ होगा, एसएफटी में होगा, और केराटिन पॉजिटिव होगा एमएम में होगा। केराटिन पॉजिटिव क्यों होगा, केराटिन पर्ल्स अगर आपने सुने होंगे, वो वाला केराटिन मत सोच लेना, ठीक है ना। केराटिन पर्ल्स वाला केराटिन मत सोच लेना। केराटिन पर्ल्स कहाँ होते हैं, स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा ऑफ लंग में होते हैं, ठीक है ना। Squamous cell carcinoma of lung में केराटिन पर्ल्स होते हैं, ठीक। लेकिन यहाँ पे केराटिन है केवल, तो केराटिन जो है वो कहाँ होगा, मैलिग्नेंट mesothelioma में होगा, ठीक है ना। तो एस्बेस्टोस का मैंने एक वही चीज समझाया फिर से कि एस्बेस्टोस में मोस्ट कॉमन कैंसर जो कि होगा लंग कैंसर का एडिनोकार्सिनोमा, वो भी होगा, और वो स्मोकिंग उसका रिस्क फैक्टर ज्यादा होता है। और mesothelioma जो होता है नॉन स्मोकर्स में ज्यादातर केसेस में नॉन स्मोकर्स में होता है, ठीक है ना। उसमें एस्बेस्टोस का जो है नॉन स्मोकर के केसेस में होगा, मोस्ट स्पेसिफिक कैंसर हम लोग कहते हैं उसको, ठीक है ना। मैलिग्नेंट mesothelioma की बात करते हैं अपन, ठीक है ना। मैलिग्नेंट mesothelioma जो कि आज का मेन टॉपिक है। तो इसके रिस्क फैक्टर्स क्या क्या होंगे? रिस्क फैक्टर्स तो सबसे पहले आप लोग बहुत खुशी से बताए होंगे, asbestos exposure होता है, ठीक है ना। तो एस्बेस्टोस कहाँ कहाँ यूज होता है, इंसुलेशन इंडस्ट्री में, शिप बिल्डिंग फैक्ट्री में, ये सब आपने सुना होगा। अगर अगर आपको थोड़ी सा इसकी नॉलेज है, इंसुलेशन इंडस्ट्री में, शिप बिल्डिंग फैक्ट्री में एस्बेस्टोस का यूज होता है। तो एसोसिएटेड विद एम्फीबोल, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि दो तरह के एस्बेस्टोस के पार्टिकल्स होते हैं, एक सरपेंजियस होता है, एक एम्फीबोल होता है। एम्फीबोल क्या होता है, सीधा होता है, सरपेंजियस सांप की तरह होता है, ठीक है ना। और जो सांप की तरह होगा उसको सरपेंजियस कहेंगे, और जो सीधा होगा एम्फीबोल होगा। तो यहाँ पे जो एस्बेस्टोस का एक्सपोजर हुआ वो एम्फीबोल टाइप का है, ठीक है ना। और इसका इंक्यूबेशन पीरियड क्या होगा, पच्चीस से पैंतालीस साल, मतलब कि लंबा एक्सपोजर क्रॉनिक फेज में। अगर तुम कहो कि दो महीने बाद उसकी उसके मतलब कि काम करने के बाद आ गए इंसुलेशन इंडस्ट्री में, तो ऐसा आप कम ही केसेस में सस्पेक्ट करोगे mesothelioma होगा, वो लंबा टाइम में होता है, ठीक है ना, पच्चीस पच्चीस से पैंतालीस साल। अब रेडिएशन एक्सपोजर हो सकता है, रेडिएशन का भी एक्सपोजर हो सकता है रिस्क फैक्टर्स में, और नो एसोसिएशन विद स्मोकिंग, यहाँ पे स्मोकिंग नहीं होती, ये इंपॉर्टेंट सवाल है, ये कभी कभी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है ना। और क्लिनिकल फीचर्स देख लेते हैं आप लोग, हम लोग mesothelioma के बारे में क्लिनिकल फीचर्स क्या क्या होते हैं, ठीक है ना। अब ये क्या होता है, पचास से साठ साल, ठीक है ना, पचास साठ पचास से साठ साल की एजेस में होता है। क्यों क्यों मैं बताया, अभी तो यहाँ पे बोला कि पच्चीस से पैंतालीस, लेकिन वो जो पच्चीस से पैंतालीस था उसकी काम करने की ड्यूरेशन थी, उसके पहले तो ही पैदा होगा कि पैदा होते ही वो काम थोड़ी ना करने लगा होगा, ठीक है ना। तो क्लिनिकल फीचर्स जो हो गए मोस्टली एडल्ट में होंगे पचास से साठ साल के बीच में, ठीक है ना। उसकी जो ड्यूरेशन ऑफ वर्क है, इंक्यूबेशन पीरियड, वो पच्चीस से पैंतालीस साल मैंने बताई थी, इसलिए थोड़ा सा आप कंफ्यूज मत होना यहाँ पे। और क्लिनिकल फीचर क्या होंगे इसके, चेस्ट पेन हो सकता है, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, जो नॉर्मल नॉर्मल हर स्टैंडर्ड हमारा स्टैंडर्ड रहता है, लंग में क्या, लंग में कुछ भी डिफिकल्टी हो, डिफिकल्टी होने लगेगी, ब्रीदिंग में डिस्निया आने लगेगा, इफ्यूजन हो जाएगा, चेस्ट पेन होने लगेगा। और राइट लंग में मोर कॉमन होता है, जैसे आपको बताया था कि right lung is more vertical in nature as per the anatomical knowledge you have gained in your first year. अगर याद हो तो ठीक है, नहीं याद हो तो भी चलता है, ठीक है ना, मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। राइट लंग में ज़्यादा होता है, लेफ्ट लंग में कम होता है, ठीक। अब इसका एक और क्लिनिकल फीचर में देखने की कोशिश करते हैं कि along with pleura and lungs and hilar lymph node are also involve, ठीक है। प्लूरा और लंग्स के साथ इसमें यहाँ पे हाइलर नोड्स का भी इन्वॉल्वमेंट होता है। हाइलर नोड्स का इन्वॉल्वमेंट और कहाँ आप देखते हो, अगर आपने पढ़ा होगा, अगर आपने पढ़ा होगा कहाँ देखोगे, अगर याद आ रहा होगा पल्मोनरी टीबी में, ठीक है ना, टीबी में देखे होगे कि वहाँ पे हाइलर लिम्फ नोड्स का भी इन्वॉल्वमेंट होता है, ठीक है। तरह तरह के फोकस पड़े होंगे यार, एकदम इतने सारे फोकस थे, फुल्स फोकस, एस्पेंस फोकस, पता नहीं क्या क्या था, ठीक है ना, याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है थोड़ा, ठीक। तो इसका ग्रॉस अपीयरेंस हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। ग्रॉस अपीयरेंस क्या होता है, लंग्स इंक्लोज बाय कैंसर। यहाँ पे क्या होता है, लंग जो है enclose cancer, enclose by cancer होता है, ठीक है ना। ग्रॉस अपीयरेंस में देखोगे कि mesothelioma में क्या होगा, कैंसर। देखो लंग जो है इंक्लोज बाय कैंसर होगा, यहाँ पे कैंसर जो है इंक्लोज कर लेगा पूरे लंग को, ठीक है ना। ये एक चीज इंपॉर्टेंट है। माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन मैंने वहां पे क्या बताया था, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन में अगर आपको याद हो, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन मैंने क्या बताया था यहाँ पे, यहाँ पे क्या बताया था मैंने माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन में, यहाँ पे बताया था आपको स्पिंडल सेल्स होते हैं यहाँ पे। लेकिन क्या होगा यहाँ पे, क्या होगा, एपिथेलियोइड बॉडी होगा। एपिथेलियोइड बॉडी जो कि मोस्ट कॉमन टाइप होती है सिक्सटी परसेंट केसेस में, और सार्कोमेटॉइड बॉडी होगी ट्वेंटी परसेंट केसेस में, और मिक्स बाइफेजिक टाइप पंद्रह से बीस परसेंट केसेस में, ठीक है। तो इसको आप अपनी गूगल करोगे तो इसके इमेजेस आ जाएंगे, तो देख लेना एक बार अगर देखना चाहो। लेकिन मैंने बता दिया है कि एपिथेलियोइड टाइप, इस पर ज़्यादातर क्वेश्चंस नहीं आते, इतने डीप में नहीं पूछेगा। इसके मार्कर्स इंपॉर्टेंट है, जो इम्यूनो आईएचसी मार्कर्स होते हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इम्यूनो हिस्टोकेमिस्ट्री मार्कर्स, ठीक है ना। तो उसके बारे में आगे बात करेंगे, लेकिन ये थोड़ा सा बस देख लेना कि एपिथेलियोइड टाइप भी होता है, सार्कोमेटॉइड टाइप भी होता है, और मिक्स टाइप भी होता है, ठीक है ना। तो एपिथेलियोइड टाइप की थोड़ी सी बात कर ली। एपिथेलियोइड टाइप आप दे, देखना चाहो तो देख सकते हो, ठीक है ना।
एपिथेलियोइड टाइप में क्या होता है कि forms papillary and tubular structure. ये क्या करता है कि पैपिलरी और ट्यूबुलर स्ट्रक्चर भी करता है, ठीक है ना। तो ये रिजेंबल्स एडिनोकार्सिनोमा ऑफ लंग, ठीक, ये रिजेंबल करेगा एडिनोकार्सिनोमा। तो डिफरेंशियल क्या क्या होगी अपनी mesothelioma की, मैलिग्नेंट mesothelioma की डिफरेंशियल क्या हो गई अगर एपिथेलियोइड टाइप की देखें तो क्या होगा, एडिनोकार्सिनोमा ऑफ लंग, ठीक है, डिफरेंशियल अपनी हो गई। और डिफरेंशियल डायग्नोसिस, ठीक है, डिफरेंशियल कुछ और मत समझ लेना, ठीक है। तो distinguish from adenocarcinoma of lung by, अब इसको adeno of carcinoma of lung से कैसे डिस्टिंग्विश करेंगे, ठीक है ना, देखिए अलग कैसे करेंगे। तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी भी देखेंगे कि एडिनोकार्सिनोमा और mesothelioma में हम लोग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी में एडिनोकार्सिनोमा mesothelioma में हम लोग क्या अंतर देखेंगे। एडिनोकार्सिनोमा में क्या होता है कि शॉर्ट होती है, ठीक है ना, नॉन ब्रांचिंग माइक्रोविलाई, यहाँ पे ब्रांचिंग नहीं होती है माइक्रोविलाई की, और वो छोटी होती है। लेकिन mesothelioma में क्या देखेंगे कि वो लॉन्ग होती है, थिन होती है और ब्रांचिंग होती है, उसमें ब्रांचिंग माइक्रोविलाई होती है और लॉन्ग और थिन होती है, ठीक है, लंबी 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 लंबी, ठीक है ना, पत्ते की तरह, मतलब ठीक है ना, ऐसा देख रहे हो, ऐसे ऐसे एम टाइप के, एम टाइप के, ठीक है ना। अब देखो एक ट्रिक देखो, अब एडिनोकार्सिनोमा में क्या है कि ये देखो ये ऐसे बना रहा है, ए के, ए की तरह नहीं लग रहा है ये, और ये एम की तरह नहीं लग रहा है, लंबे लंबे पत्ते पत्ते। तो थोड़ा समझ जाना उस टाइम पे अगर क्वेश्चन आए और कभी एग्जाम में याद ना आए तो अपने समझ लेना कि अपन ने एम बनाया था mesothelioma में, तो long thin branching branching microvilli होगी यहाँ पे, ठीक है ना। अगर डिफरेंशियल करने जाए एपिथेलियोइड टाइप में, एपिथेलियोइड कहाँ पे किसका डिफरेंशियल बनाएगा, एडिनोकार्सिनोमा का, याद रखना इस चीज को, पैपिलरी एंड ट्यूबुलर स्ट्रक्चर में होता है, ठीक है ना। और सबसे इंपॉर्टेंट बात हम लोग करते हैं जो कि जिसके ऊपर बहुत ही मैक्सिमम सवाल आते हैं, इम्यूनोहिस्टोकेमिस्ट्री मार्कर, ठीक, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको ध्यान से सुनना, ठीक है। चार तरह के इम्यूनोहिस्टोकेमिस्ट्री मार्कर होते हैं, इसको प्योरली रटना है, ठीक है ना। Calretinin, W T one, C K five six और M O C thirty one, ठीक है। अब अगर आपको अगर अपने आपने एडिनोकार्सिनोमा में एक पढ़ा होगा नैप्सिन और एक पढ़ा होगा एम ओ सी थर्टी वन, ये दोनों पॉजिटिव होते हैं एडिनोकार्सिनोमा में, immuno IC chemistry IC markers, ठीक है ना। मॉक वन पढ़ा होगा, नैप्सिन एक होता है, नैप्सिन अगर देखना चाहो देख सकते हो, नैप्सिन होता है वहाँ पे, यहाँ पे मैंने नहीं लिखा उस चीज़ को, ठीक है। नैप्सिन भी होता है और मॉक थर्टी वन यहाँ पे पॉजिटिव होता है, जो कि रॉबिन्स का नया टेबल है, ठीक। कालरेटिनिन यहाँ पे एब्सेंट होता है, mesothelioma में होता है, डब्ल्यू टी वन mesothelioma में होता है, C K fifty six five C K C K five six होता है, ठीक है ना, फिफ्टी सिक्स में, ठीक है, निकल गया मुँह से, ठीक है, फाइव सिक्स होता है, mesothelioma में होता है, ठीक है ना। एक चीज ये याद रखना कि कालरेटिनिन, डब्ल्यू टी वन और सी के फाइव सिक्स कहाँ होगा, mesothelioma में, जबकि मॉक वन कहाँ होगा, मॉक वन कहाँ होगा, एडिनोकार्सिनोमा में, ठीक है ना। ये एक चीज ये याद रखना। और marker of choice, marker of choice भाई, मार्कर ऑफ चॉइस क्या होगा, कैलरेटिनिन होगा मार्कर ऑफ चॉइस। और कालरेटिनिन की पॉजिटिविटी हम लोग को क्या क्या दिखाएगी, ठीक है ना, ये भी जान लो कि काल रेटिनिटी कालरेटिनिन की पॉजिटिविटी क्या क्या दिखाएगी। तो इसी कालरेटिनिन की positivity association with various mesothelioma variants, ठीक है ना, ये वेरियस mesothelioma वेरिएंट्स के साथ एसोसिएटेड रहेगी, एपिथेलियोइड टाइप में एक्सट्रीमली एसोसिएटेड रहेगी, सार्कोमेटॉइड टाइप में जो कि लेस इंटेंसली पॉजिटिव रहेगी, और मिक्स बाइफेजिक में लेस इंटेंसली पॉजिटिव, ये अगेन सेम चीज है, ठीक है ना।
क्या होगा कि कैलरेटिनिन की पॉजिटिविटी कितनी ज़्यादा, कितनी मात्रा में आएगी, एपिथेलॉइड टाइप में सबसे ज़्यादा आएगी, सार्कोप्टॉइड में थोड़ी कम, और उस मिक्स बाइफेसिक में वही थोड़ी कम, ठीक है, दोनों में थोड़ी थोड़ी कम, लेकिन एपिथेलॉइड टाइप में मस्त एकदम दिखेगा कि कैलरेटिनिन पॉजिटिव है, ठीक है ना। तो अब नेक्स्ट बात करेंगे अपन इसके कुछ एक्स्ट्रा एजेस पॉइंट की, ठीक है ना। तो अगर याद करना चाहो याद कर सकते हो, क्योंकि देख लो यार क्या क्या जा रहा है, ठीक है, कुछ एक्स्ट्रा जानने में कुछ जा रहा है अपना। तो बूस्टर इन्फॉर्मेशन एक याद कर लो मैलिग्नेंट mesothelioma की, deletion of C D K N two A INK four A tumour suppressor gene, ठीक है ना। ये उनके लिए जो सोचते हैं कि एम्स के फॉर्म से पार्टी नहीं की जाती, एम्स के फॉर्म भरा जाता है, ये उनके लिए है, ठीक है ना। तो जोक्स अपार्ट, तो deletion of C D K N two A होता है और इंक फोर ए का डिलीशन हो जाएगा, क्योंकि ये होती है ट्यूमर सप्रेसर जीन, ठीक है ना। इनका अगर डिलीशन हो गया तो क्या हो सकता है, mesothelioma कॉज हो सकता है। और कंफर्म बाय फिश टेक्निक, एक फिश टेक्निक होती है जिसपे क्रोमोसोम नाइन पी की डिलीशन होती है और क्रोमोसोम ट्वेल्व पी भी देख था, ठीक है ना, मैंने पढ़ाया था, अब याद करना कहाँ मैंने बताया था, ठीक है, ट्वेल्व पी, ट्वेल्व पी भी था एक जगह, ठीक है ना, याद करना उसको कि यहाँ पे क्रोमोसोम नाइन पी की डिलीशन हो गई। अब एक नई चीज़, नया कॉन्सेप्ट, थोड़ा सा नई चीज़ जानने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा अगर मैं एक्स्ट्रा बता दूं, थोड़ा सा एक्स्ट्रा बताने की आदत, ठीक, बता दूं, सुन लो यार, थोड़ा सा भाव खा रहा हूँ, सुन लो यार, कुछ जा नहीं रहा है, ठीक है। पल्मोनरी हमार्टोमा, पल्मोनरी हमार्टोमा क्या है? हमार्टोमा अगर आपने पढ़ा होगा अपनी नियोप्लेजिया की क्लासेस में कि हमार्टोमा हमारा टोमा होता है, ठीक है ना। ये क्या होता है, जो जहाँ पे कोई भी अगर होता है ना, यहाँ पे एक टॉपिक टिश्यू नहीं होता, समझते हो कि जहाँ पे मतलब कि तुम्हारा एक ऑर्गन है वहीं पे ग्रोथ होगा, एक्टॉपिक मतलब कि दूसरी जगह जाके नहीं होगा, अपनी ही जगह होगा। ये ट्रू नियोप्लाज्म होता है, अपनी ही जगह होना। अब इसके कंपोनेंट्स क्या हो गए, अगर पल्मोनरी हमार्टोमा के कंपोनेंट्स की मैं बात करूं तो इसमें नोड्स ऑफ मेसेनकाइमल टिश्यू आ जाएंगे, इंट्रैप्ड रेस्पिरेटरी एपिथेलियम आ जाएगी, ठीक है ना। कनेक्टिव टिश्यू जिसमें होते हैं मेसेनकाइमल, मतलब समझते हो connective tissue, fat, cartilage predominate और स्मूथ मसल्स होते हैं, ठीक है ना। ये सब बताने की चीज़ नहीं है, सब जानते हो आप। एसोसिएटेड विद ट्रांसलोकेशन कौन सी, तीन बारह, तीन बारह की ट्रांसलोकेशन हो जाएगी। इतनी सारी ट्रांसलोकेशन एक और देख लो, याद वैसे भी नहीं रहनी है कोई भी, ठीक है ना, इसलिए इसका एक टेबल बना लिया करो, ठीक है ना। ट्रांसलोकेशन के जितनी ट्रांसलोकेशन है, नौ बाईस, नौ बाईस कहाँ सुनी थी, नौ बाईस बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रांसलोकेशन है भैया, सुन लेना, हमेशा याद रखना, फिलाडेल्फिया क्रोमोसोम, ठीक है ना, एसोसिएटेड विथ, अब ये तुम लोग सोचना, हम मैं बता दिया nine nine twenty two Philadelphia chromosome, इससे ज़्यादा बताओगे तो व्यर्थ है तुम्हारी पढ़ाई, ठीक है। तो no specific sign and symptoms इसके देख लो। एग्जाम्पल ऑफ इंसिडेंटल फाइंडिंग, ये इंसिडेंटल फाइंडिंग होती है, मतलब कि स्पेसिफिक फाइंडिंग नहीं होती इसकी, ये पता चल जाती है, स्पेसिफिक स्पेसिफिक नहीं कर सकते इसको, ठीक है ना, स्पेसिफाई नहीं कर सकते। और इसकी रेडियोलॉजिकल फाइंडिंग क्या होती है, पॉपकॉर्न क्लासिफिकेशन देखते हो पल्मोनरी हेमाटोमा में, याद रखना इस चीज़ को, पॉपकॉर्न पॉपकॉर्न की तरफ फूला हुआ होता है, कैल्सिफिकेशन देखते हो। और ट्रीटमेंट इसकी सर्जिकल एक्सक्रीशन, इसका कोई दवाई ववाई से काम नहीं होता, सर्जिकल एक्सीजन करना पड़ेगा। और एक और चीज़ देख लो, एक लास्ट चीज़ मैं देख लो कि इंपॉर्टेंट है थोड़ी, inflammatory myo myofibroblastic tumour, inflammatory myofibroblastic tumour, ये उनके लिए जो लोग एम्स के फॉर्म से पार्टी नहीं करते, ठीक है ना, वो भरते हैं, ठीक। अगेन <laughs> <laughs> मतलब कि एक्स्ट्रा एज एक तरह से मान लो, ठीक है ना। तो इन्फ्लेमेटरी मायोफाइब्रोब्लास्टिक ट्यूमर में क्या होता है, डिजीज ऑफ चिल्ड्रन होती है। पहले तो क्या होती है, बच्चों की बीमारी होती है, और इसमें नो सेक्स प्रीडिलेक्शन, इसमें कोई भी सेक्स का मतलब कि वो नहीं होता कि मेल में ज़्यादा होगी या फीमेल में, दोनों में बराबर बराबर होती है, ठीक है ना। Due to ALK gene activation on chromosome two P twenty three, ठीक है। एक चीज़ ये याद रखना, ये टू पी पे होता है, टू पी ट्वेंटी थ्री पे एल्क जीन का म्यूटेशन हो गया। एल्क जीन और कहाँ कहाँ का म्यूटेशन आपने सुना होगा, बताना मेरे को। एल्क जीन होता है, केरास होता है, ठीक है, ई एफ जी आर होता है म्यूटेशन, कहाँ देखा था, एडिनो कार्सिनोमा ऑफ लंग में, याद रखना उस चीज़ को। पीडियाट्रिक ट्यूमर ये, लेकिन यहाँ पे ये जो इन्फ्लेमेटरी मायोफाइब्रोब्लास्टिक ट्यूमर होता है पीडियाट्रिक ट्यूमर होता है, ठीक है ना। एक मिक्स मिक एल भी होता है जो कि तुम्हारा होता है लार्ज सेल, ठीक है ना, लार्ज सेल का नहीं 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 स्मॉल सेल कार्सिनोमा में, वो भी याद रखना, ठीक है ना। मिक एल होता है वहाँ पे, स्मॉल सेल कार्सिनोमा या oat cell carcinoma of lung में भी होता है, ठीक है ना। तो बहुत सारी जीन्स होती हैं, थोड़ा बहुत याद रखो, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, ये सब इंपॉर्टेंट है, थोड़ी ये सब जानना चाहिए, ठीक है ना। तो इसकी क्लिनिकल फाइंडिंग्स थोड़ी सी देखने की कोशिश करेंगे कि फीवर आने लगेगा, कफ, चेस्ट पेन, हिमोपटाइसिस, अपना स्टैंडर्ड कुछ भी देखो, कहीं भी कुछ भी रेस्पिरेटरी बीमारी है, ठीक है, बिना सोचे कफ, डिस्निया, ये सब लिख दिया करो, ठीक है, चेस्ट पेन लिख दिया करो, साला याद रहता नहीं है किसी को, ठीक है ना, कि इतनी सारी बीमारी है। तुम अपनी कंफर्मेटरी डायग्नोसिस कहाँ से आजकल बनाते हो? आजकल लोग क्या करते हैं मोस्टली जो है मार्कर्स वार्कर्स का इम्यूनो हिस्टोकेमिस्ट्री निकलवा देंगे, सब कुछ निकलवा देंगे, सारे टेस्ट लिखते हैं, इसलिए, ठीक है ना। तो टेस्ट पे ज़्यादा आजकल हम लोग की डायग्नोसिस बन रही है, और ये आगे भी चल के यही होगा, क्लिनिकल फाइंडिंग्स बहुत मतलब कि रेयर हो जाएगी आगे चल के, वहाँ पे आगे पूरा टेस्ट बेस्ड सारे सिस्टम होंगे, ठीक है ना। तो बेटर भी है थोड़ा, और मेरे हिसाब से लगता है कि it's not pocket friendly but it's better for the patient, ठीक है ना। ये क्योंकि कंफर्मेटरी डायग्नोसिस देती है। अब लोग पहले क्या होता था कि तुक्का लगा के डायग्नोसिस बनाते थे, अभी कंफर्मेटरी डायग्नोसिस बनाएंगे, ठीक है, ठीक है। थोड़ा सा ऑफ टॉपिक चला गया था। इसकी ग्रॉस ग्रॉस फाइंडिंग देख लो कि पेरिफेरल फर्म मास होता है इन 25% पेशेंट, और कैल्शियम डिपोजिशन प्रेजेंट होती है, इसमें कैल्शियम डिपोजिशन प्रेजेंट होती है, पेरिफेरल फर्म मास होती है, फर्म मास एक देखोगे पेरिफेरी में इसके, ठीक है ना। और माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन इसके याद कर लो, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन क्या क्या होंगे, स्पिंडल शेप्ड सेल्स होंगे, made up of fibroblast and myofibroblast, ठीक है ना। स्पिंडल शेप सेल्स होंगे कहाँ पे, made up of fibroblast and myoblast. और स्पिंडल शेप सेल और कहाँ देखे थे बताओ मेरे को, सॉलिटरी फाइब्रस ट्यूमर में देखे थे स्पिंडल शेप सेल, याद रखना उस चीज़ को, made up of fibroblast and myofibroblast, ठीक है ना। और एपिथेलियोइड टाइप कहाँ देखे थे, मैलिग्नेंट mesothelioma में, सार्कोमेटॉइड टाइप मैलिग्नेंट mesothelioma में, ठीक है ना। Infiltration of lymphocytes and plasma cells present होते हैं यहाँ पे, और पेरिफेरल फाइब्रोसिस भी प्रेजेंट होती है। तो ये बात रही आपकी मैलिग्नेंट mesothelioma के थोड़े से टॉपिक की। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय।